घर में अपने से उतना ही रूठो कि आपकी बात भी रह जाए और दूसरों की इज्जत भी, ठीक है। बहुत बड़ी बात है, छोटी-छोटी बात भी आपको समझना पड़ेगा अगर परिवार को संग में लेकर चलना है तो। क्लास को स्टार्ट करूंगा उसके पहले बोलूंगा क्लास के टाइमिंग को बिल्कुल देख लीजिएगा। और आज मैथ का एक नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे शाम को 6 बजे, सो क्लास में बिल्कुल जुड़ाइएगा। और हाँ, Reasoning का भी एक पूरा कंसेप्ट वाला चैप्टर आपका पहला चैप्टर आपका Reasoning का स्टार्ट होगा, आपका एक नया चैप्टर रात को 10 बजे। और करंट अफेयर का अक्टूबर का पूरा का पूरा pdf मैंने आप सभी को कल दे दिया है, वीडियो भी बनाकर दे दिए हैं। टेलीग्राम पर लिंक जो है वो पड़ा हुआ है, तो टेलीग्राम से आप सभी जुड़ सकते हैं। वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, तो वहां से जाकर आप सभी डाउनलोड कर सकते हैं। और एक बात, सितंबर महीने का करंट अफेयर जो है वो मैंने स्टार्ट कर दिया है रात को 11:30 बजे अक्टूबर खत्म होने के बाद। कल पहला क्लास था तो जरूर देख लीजिए, जरूर आप सभी देख लीजिएगा एक बार। और चैनल पर जो भी नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा दीजिएगा ताकि हर एक क्लास का अपडेट मिलता रहे। और किसी भी एग्जाम का मॉक टेस्ट आप सभी हमारे एप्लीकेशन सक्सेस KEY98 से दे सकते हैं। 349 का पैकेज अगर बाई करते हैं तो जितना भी एग्जाम है कॉम्पिटिटिव एग्जाम, हर एग्जाम का मॉक टेस्ट आपको दिया जाएगा। अभी Railway का सिर्फ आपको 90 सेट दिया जा रहा है, एसएससी बैंक का छोड़ दो वो तो दिया ही जा रहा है, बस Railway का 90 सेट दिया जा रहा है ताकि आप एग्जाम से पहले खुद को जज कर पाओ। और एक बात, एसएससी सीपीओ का भी जो टेस्ट है सारा आपको मिल जाएगा। सीपीओ का टेस्ट जो है वो भी ऐड कर दिया गया है हमारे एप्लीकेशन के ऊपर, तो वो भी एक बार आप सभी चेक कर लीजिएगा। सो देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है और आज कवर करने वाले हैं 5 DECEMBER के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। पहला प्रश्न है, भारत को वैश्विक जलवायु जोखिम सूचांक 2020 में किस स्थान पर रखा गया है? ये आपको बताना है इस प्रश्न में। क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है और आप याद रखिएगा ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स 2020 में जो इंडिया का रैंक है वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक 2020 में, वो है आपका 5। अब आपके माइंड में आ रहा होगा भैया इस सूची में टॉप पर कौन सा देश है, आपके माइंड में आ रहा होगा ना कि मान लो भैया, मान लिए वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक 2020 में जो टॉप, अ, 5 पर है भारत, टॉप पर कौन है? तो टॉप पर है आपका जापान, ठीक है, कौन है आपका जापान। और जापान के बारे में अगर बात करूं तो आप सभी को पता है जापान का राजधानी क्या है, टोक्यो, और कैपिटल क्या है, और वहां का मुद्रा क्या है, तो जापानी सीएन, और वहां के राष्ट्रपति कौन है, तो शिंजो एबे, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, ये क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट है। गूगल का ही कंपनी जिसका नाम है आपका अल्फाबेट, इसके सीईओ जो है वो किसे बना दिया गया है? और ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। अल्फाबेट के नए सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है और जो नए अपॉइंटेड किए गए हैं उनका नाम है आपका गूगल के जो सीईओ है सुंदर पिचाई। आप सभी को पता है ये भारत के रहने वाले हैं, आईआईटी खड़गपुर से इन्होंने अपनी पढ़ाई जो है वो पूरी की है। तो सुंदर पिचाई को जो है वो अल्फाबेट जो गूगल की ही कंपनी है उसके सीईओ बना दिए गए। और अब आप याद रखिएगा इसके फाउंडर जो थे आपके लैरी पेज, इन्होंने पहले ये सीईओ थे लेकिन इनके हटने के बाद सुंदर पिचाई को जो है वो अल्फाबेट का नया सीईओ बना दिया गया है। One of the important question है ये वाला। अगला प्रश्न हमारे सामने है, इंडियन नेवी डे यानी भारतीय नौसेना दिवस हर साल हम लोग कब मनाते हैं? तो भारतीय नौसेना दिवस हर साल मनाया जाता है आपका 4 DECEMBER को। अगर बात करूं इंडियन नेवी को लेकर तो इंडियन नेवी के जो चीफ है उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है आपका करमबीर, करमबीर सिंह। आप सभी को पता है जो इंडियन नेवी के चीफ है, जो हेड है, उनका नाम क्या है? करमबीर सिंह। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, एफएसएसएआई द्वारा हाल ही में किस रेलवे स्टेशन को देश के पहले ईट, ईट राइट स्टेशन के रूप में प्रमाणित किया गया है? अब आप पहले ये जान लो ये ईट राइट स्टेशन है क्या। पहले आप ये भी सुन लो कि ईट राइट स्टेशन के लिए चुना गया है आपका मुंबई सेंट्रल को, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, और मुंबई का यानी महाराष्ट्र का राजधानी क्या है? तो वो है आपका मुंबई। वहां के चीफ मिनिस्टर मुख्यमंत्री कौन है? तो उद्धव ठाकरे। और गवर्नर सभी को पता है भगत सिंह कोश्यारी। अब ये ईट राइट स्टेशन है क्या? तो ईट राइट स्टेशन मतलब मुंबई सेंट्रल को क्यों चुना गया है? क्योंकि इस स्टेशन पर जो है स्वास्थ्य खाना, स्व-, साफ पानी, स्वच्छ को पूरा ध्यान रखा गया है, साफ सुथरे को लेकर, खाने को लेकर, इसीलिए मुंबई सेंट्रल को जो है वो ईट राइट स्टेशन का टैग दिया गया है। ता-, क्योंकि यहां पर कहना है खाना साफ मिलता है, पानी साफ मिलता है, साफ सुथरा का ख्याल रखा जाता है खाने के, खाने को नजर में रखते हुए। ठीक है, याद रखिएगा क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, रूस के साथ हाल ही में किस देश ने साइबेरिया की सीमा पार गैस पाइपलाइन का उद्घाटन किया है? और वो है आपका रूस के साथ जो देश है वो है आपका चीन, यानी ऑप्शन नंबर आपका ए। चीन के बारे में सभी को पता है। और रूस का बात करूं तो रूस का कैपिटल मॉस्को है और मुद्रा वहां पर रशियन रबल, और वहां के राष्ट्रपति कौन है तो व्लादिमीर पुतिन। यानी रूस चाइना के साथ मिलकर साइबेरिया की सीमा पार गैस पाइपलाइन का जो है वो उद्घाटन करने वाला है, दोनों देश मिलकर, रूस और कौन, तो चीन। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, हॉर्नबिल फेस्टिवल का बीसवां संस्करण किस राज्य में आयोजित किया जाएगा, ये आपको बताना है। The twenty edition of Hornbill Festival will be held in which state? और जो हॉर्नबिल फेस्टिवल का बीसवां संस्करण जहां होने जा रहा है वो राज्य है आपका नागालैंड। ठीक है, क्या है तो नागालैंड। और आज का आपका पहला प्रश्न ये है, नागालैंड के राज्यपाल यानी गवर्नर, नागालैंड के चीफ मिनिस्टर यानी मुख्यमंत्री और नागालैंड का कैपिटल यानी राजधानी, ये तीन चीज आपको नागालैंड के बारे में कमेंट कर कर बताना है। ये आपका आज का पहला प्रश्न है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, बड़ौदा उत्तर प्रदेश ग्रामीण बैंक, पहला ये काशी गोमती संयुक्त ग्रामीण बैंक, दूसरा और तीसरा पूर्वांचल बैंक का विलय, यानी ये तीन बैंक का मर्ज किया जा रहा है और इनको एक नया नाम दिया जा रहा है। वो नया नाम है क्या, ये आपको बताना है। नाम क्या क्या है, किस तीन बैंक को मर्ज किया जा रहा है, तो बड़ौदा उत्तर प्रदेश ग्रामीण बैंक, काशी गोमती संयुक्त ग्रामीण बैंक और पूर्वांचल बैंक, इन तीन बैंक को मर्ज कर कर एक नया नाम दिया जा रहा है जिसका नाम है आपका बड़ौदा यूपी बैंक, यानी ऑप्शन नंबर जो सी है वो हमारा बिल्कुल सही उत्तर है। ठीक है, याद रहेगा। और एक बात, उत्तर प्रदेश से अगर इसको रिलेट करूं तो उत्तर प्रदेश के राज्यपाल कौन है, आनंदीबेन पटेल। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगीनाथ, उत्तर प्रदेश का राजधानी तो लखनऊ। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, भारत और नेपाल के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास जो कहां पर हो रहा है, तो वो हो रहा है आपका सलझंडी नेपाल में आयोजित किया जाएगा। ये जॉइंट जो संयुक्त सैन्य अभ्यास है इसका नाम आपको बताना है, संयुक्त सैन्य अभ्यास का नाम है क्या, और इसका नाम है आपका सूर्य किरण चौदह, यानी ऑप्शन नंबर आपका एक, सूर्य किरण चौदह जो सैन्य अभ्यास है ये भारत और नेपाल के बीच का अभ्यास है। और ये कहां पर हो रहा है, तो ये हो रहा है आपका सलझंडी नेपाल में।
और नेपाल की अगर बात करूं तो नेपाल के मुख्यमंत्री हैं, प्रधानमंत्री हैं आपके केपी शर्मा ओली, कैपिटल काठमांडू और मुद्रा जो है वो है आपका नेपाली रुपीस। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने निकल कर आ रहा है, मित्रा शक्ति जो ये एक्सरसाइज है, संयुक्त अभ्यास है इंडिया और श्रीलंका के बीच में, यह कहां पर आयोजित किया जाएगा? और जो ये मित्रा शक्ति अभ्यास है, सैन्य अभ्यास, ये इंडिया और श्रीलंका के बीच में है, ये आयोजित किया जाएगा आपका पुणे में। और पुणे में कहां पर? तो ऑन द मिलिट्री स्टेशन, वहां पर जो है ये मित्र शक्ति अभ्यास जो है वो किया जाएगा। अगला प्रश्न हमारे सामने है, भारत भ्रष्टाचार सर्वेक्षण 2019 के अनुसार सबसे भ्रष्ट राज्य कौन सा है? As per the Indian corruption survey 2019 which is the most corrupt state, और वो स्टेट है आपका राजस्थान, ऑप्शन नंबर बी। पहले है राजस्थान, दूसरे पर बिहार, तीसरे पर झारखंड, चौथे पर उत्तर प्रदेश। और राजस्थान की बात करूं तो राजस्थान का कैपिटल जयपुर, गवर्नर कलराज मिश्रा और सीएम कौन है? अशोक गहलोत। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, जापान के पूर्व प्रधानमंत्री और लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी के अध्यक्ष जिनका हाल ही में निधन हो गया है, उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है आपका यासुहिरो नाकासोने। ठीक है, और ये 101 वर्ष के थे, बहुत दिन जी लिए, 101 वर्ष की आयु में जो है वो इनका निधन हो गया है, जो जापान के एक्स प्राइम मिनिस्टर और राष्ट्रपति भी रह चुके हैं। ठीक है, लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी का। तो ये थे आपके इंपॉर्टेंट करंट अफेयर 5 दिसंबर का, और इसका संपूर्ण पीडीएफ आप सक्सेस की 98 डॉट इन से जाकर आप सभी डाउनलोड कर लीजिएगा। और एक बात, किसी भी एग्जाम का मॉक टेस्ट हमारे एप्लीकेशन से दे सकते हैं, क्वालिटी से कोई भी कंप्रोमाइज नहीं किया गया है। ठीक है, सो जितने भी मेरे भाई बहन देख रहे हैं सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। आपका दिन बहुत अच्छा हो और अपने साथ साथ अपने मम्मी पापा का भी याद रख, ख्याल रखिएगा। ठीक है, चलिए।